इस वक्त सबकी नजर इसराइल की आर्मी से ज्यादा उसकी एफोस पर टीकी है इसराइल ने पिछले कुछ वर्ष्टों में ऐसे फाइटर जेट अपनी वायू सेना में शामिल किये हैं जिसकी तक्कर का कोई जहाज पूरे पश्ची मेशे में नहीं है कहा जा रहा है कि इसी वज़ा से इसराइल ने अब ओपरेशन फोकस्टों की तैयारी करी दिए है बारा घंटे अच्छारा घंटे शोवीस घंटे शोवीस घंटे अच्छारा घंटे अच्छारा घंटे लाज़ार इसराइल ने गाज़ा को कितने घंटे में फट्र करने का ब्लैंड तैयार किया है इसराइल के मताबिक अगले 48 घंटे हमास पर बहुत भारी है क्योंकि हमास का सर्वनाश करने के लिए इसराइल ने अपने शक्तिशाली लड़ाको बिमानों को जंग में उतार दिया है घंटे गाज़ा की तबाही की जो तद्वीने सामने आ रही है उससे ये बात शीशे की तरह साफ हो गई है कि इसराइल के लड़ाको बिमानों ने घंटे हमास का सर्वनाश वीडियो नमबर ए हमास का सर्वनाश वीडियो नमबर दो हमास का सर्वनाश वीडियो नमबर ती हमास का सर्वनाश वीडियो नमबर चाप ये पांच वीडियो तो बस बांगी है इस्रैल के लड़ाको विमान लगातार गाजा पर कहर बर पा रही है हमास से इंतagain के लिए इस्रैल ने अपने ताकत पर लड़ाको विमानों को जंग में उतार दिया है हमास के लड़ाकों को धेर करने के लिए इस्राइल के फाइटर जेट पूरी तरह एक्शन मोड में है इस्राइल के एर स्ट्राइक से गाजा का बुरा हाल है इस्राइल के लड़ाकों विमान अपनी पूरी ताकत से हमास पर बड़े बड़े हमले कर रहे हैं हमलों से कई मंसेलों की इमारते हैं ताश के पत्पों की तरह विखर रही हैं। ऊची-ऊची इमारतों के मलबे में बदलने में देर नहीं लग रहा है। इसराइल एरफोर्स के मताबिक पिछले 20 घंटों में 2400 से आधिक हमास के छेकानों पर एरश्ट्राइक की गई है। इस एरश्ट्राइक में इसराइल के तरब से 2000 टन बं गिराए गए हैं। वैसे तो इस्राइल की एरफूर्स के पास जंगी हवाई जहाजों का बहुत बड़ा बेड़ा है लेकिन उसका सबसे शक्तिशाली लड़ाकों विमान F-16 IS है जो F-16 का इस्राइली मॉडल है इस्राइल की वायूसेना 2000 से ही इन लड़ाकों विमानों का इस्तिमाल कर रही है इन 23 वरसों में इस्राइल के पालट को F-16 से दुश्मन देश को मलबे में बदलने की महारत हासिल कर ली है F-16 की गिनती दुनिया के सबसे सुरक्षित और भरोसे मन लड़ाकों विमानों में होती है दावा किया जाता है कि अमेरिका में बना F-16 लड़ाकों विमान अगर अपने पर आ जाए तो किसी भी लड़ाई का रुख मोड सकता है F-16 के इसराइली मौडल में इसराइल के दुश्मनों को ध्यान रखकर कुछ खास बदलाव किये गए हैं वो हम आपको बताते हैं इसकी रफतार है 2414 किलो मीटर प्रती घंटा आप अंदाजा लगाई है कितनी तेज है और इसके साथ इसकी रेंज है 4220 किलो मीटर यानि एक उडान से ये इतनी दूर जाकर हमला कर सकता है यानि 4220 किलो मीटर रेंज में ये दुश्मन का सफाया कर सकता है F-16 एडवांस हत्यारों से लेस लड़ाकु विमान है इसराइल के एफोस ने इसमें हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइले लगाई है साथी साथ इसमें हवा से जमीन में मार करने वाली मिसाइलों से लेस भी इसे रखा है ये खूबियां इसकी आपके सामने है F-16 सिंगल इंजन वाला मल्टी रोल लड़ाकू विमान माना जाता है यानि ये किसी भी तरह के उपरेशन को अंजाम देने में सक्षम होता है इस्राइल का ये लड़ाकू विमान पचास हजार फीट तक की उचाई पर जाने के लिए सक्षम है F-16 सिंगल इंजन वाला मल्टी रोल लड़ाको विमान है यानि ये किसी भी तरह के उपरेशन में काम कर सकता है दिन हो या फिर रात गर्मी हो या फिर बरसाथ अमेरिका से इस्राइल को मिला ये खास लड़ाको विमान किसी भी मौसम में बम और मिसाईलों से हमला कर सकता है इस्राइल 600 से अधिक लड़ाको विमानों से हमले कर रहा है साथ ही साथ 300 रॉकेट लॉंचरों से घाज़ा पर बारूद की बरसाथ हो रही है जंग के लिहाद से F-16 फाइटर जेट को एक विश्वा सनी और ताकतवर विमान माना जाता है यही वज़े है कि घाज़ा के खिलाब फवाई हमले में इस्राइल की अर्फोर्स का बलरा बहुत भारी है F-16 फाइटर जेट की लंबाई 49 फीट, 5 इंच और चौड़ाई 32 फीट, 8 इंच है यह अडवांस रेडार सिस्टम से लेस है इस लडाको विमान का वजन 9.2 टन है और यह एक बार में 21.6 टन वजन लेकर उड़ सकता है ऐसा पहली बार में है जब इस्राइल के लडाको विमानों ने रण भूमी में अपनी ताकत दिखाई है इससे भी पहले दुनिया इस्राइल के लडाको विमानों का लोहा मान चुकी है 1956 से लेकर अभी तक कैसे इस्राइल के लड़ाको विमानों ने अपना युद्ध कोशल दिखाया है इसे आगे बताएंगे भी और दिखाएंगे भी लेकिन उससे पहले अभी इस्राइल के अरफोर्स के सामने कितनी बड़ी चुनौती है इसे समझना सरूरी है फिलिस्तीन के साथ जंग में इस्राइल के लड़ाको विमानों का सामना इरान के फाइटर जेट से हो सकता है इस्राइल के लड़ाको विमानों को जवाब देने के लिए सीरिया के जंगी जहाज भी सामने आ सकते हैं साथ ही अगर युद्ध आगे बढ़ गया तो मिसर के लड़ाकों विमान भी इस्रेल से लोहा लेने आस्मान में मोचा समाल सकते हैं। कहते हैं लड़ाकों विमान किसी भी युद्ध का रुख बदल देते हैं। अगर फाइटर जिट बारूद बरसाना शुरू करते हैं तो दुश्वन देश के लिए सबसे बड़े सिर्दर्ध सावित होते हैं। युद्ध की भाशा में कहा भी जाता है कि चाहे जंग का तरीका कितना भी क्यों न बदल जाए। युद्ध में बढ़त लेने के लिए लड़ाको विमान सबसे कारगर सावित होते हैं। इपनिंग विमानों का इजरेल ने ओडर दे रखा है। इससे पहले भी इजरेल की वायुसेना जंग में अपनी ताकत का मुझाहिरा कर चुकी है। वो साल 1967 में हुए उस खास युद्ध के बाद आकार ली। जिसमें इजरेल अकेला छे दिनों तक तीन मुस्लिम देशों से लड़ता रहा। तब इजरेल ने एक साथ सीरिया, मिस और जॉर्डन को हरा कर अपना वर्चस स्थाफित किया था। 1967 में हुए उस जंग में इजरेल ने सबसे पहले अपने लड़ाकों विमानों से मिस्र पर एरस्ट्राइक किया था। जिसके बाद 6 दिन तक भीशन संग्राम हुआ और मिडल इस्ट का नक्षा बदल गया। इस बार भी इजरेल के एक पोर्स में गाजा के खिला अपनी पूरी ताकत जोक रखी है। जिसका साइड एफेक्ट गाजा के धरती पर साफ साफ दिख रहा है। जिसके बार भीशन संग्राम हुआ भीशन संग्राम हुआ एक रहा है।